Hey everyone, welcome to Decode Government Exam. So we will going to discuss today कि ये जो ईडब्ल्यूएस का जजमेंट आया है सुप्रीम कोर्ट का, वो किस हद तक सही है और वो क्या गरीबों को हमें रिजर्वेशन देना हमारे यहाँ पर एक सही डिसीजन है या फिर वो डिसीजन जो लिया गया है वो decision S C S T O B C के लिए जो है वो एक अलग दबाव डालेगा और जनरल के लिए अलग दबाव डालेगा। ये जीएस पेपर टू में आता है हमारा टॉपिक, यानी कि पॉलिटी में, गवर्नेंस में आप इसको यूज कर सकते हैं। ऐसे पेपर एंड आपके प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में काफी इंपॉर्टेंट बनता है। ये आर्टिकल द हिंदू में आया था, काफी अच्छा आर्टिकल है जिसमें दोनों साइड के बारे में बताया हुआ है, मतलब कि पॉजिटिव और नेगेटिव। सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जो प्रोवाइड करता है 10% रिजर्वेशन ईडब्ल्यूएस यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए, एक्सक्लूड करता है poorest of poor among the SC ST OBC from this quota. और ये एक डिबेट लेकर आते हैं कि भाई ये जो किया गया है वो सही है कि नहीं। मतलब कि यहाँ हुआ क्या है कि जनरल कैटेगरी में जो लोग पुअरेस्ट ऑफ द पुअर है उनके लिए अलग से 10% का रिजर्वेशन मिला हुआ है और उसको सुप्रीम कोर्ट ने सही माना है। अब देखिए इसमें जो डिबेट है वो डिबेट को हम वन बाय वन करते हुए डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले चार मेजर पॉइंट्स को हमें यहाँ पर फोकस करना है। पहला पॉइंट है कि ये जो रिजर्वेशन दिया गया है वो क्या एड्रेस करेगा हमारे पॉवर्टी यानी कि गरीबी जो है देश को, उसके लिए। दूसरा, क्या ये जरूरी था रिकंसीडर करना हमारे देश में कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन। तीसरा, और ये जो रिजर्वेशन प्रोवाइड किया गया है वो without proof of inadequate representation है। एंड चौथा पॉइंट यहां पर आता है कि किस तरीके से ईडब्ल्यूएस अफेक्ट करता है equality code of the constitution को। तो देखिए फर्स्ट पॉइंट वो है, वो है कि रिजर्वेशन जो है क्या वो एड्रेस कर रहा है पॉवर्टी के लिए, तो आंसर इज नो। रिजर्वेशन जो है वो रिजल्ट करता है कोटा में और वो प्रिंसिपल ऑफ इक्वालिटी को क्या कर रहा है, खराब कर रहा है, क्योंकि हमें पता है कि रिजर्वेशन देना मतलब आप एक कैटेगरी को अलग से यहां पर प्रोवाइड कर रहे हो कोटा, मतलब रिजर्वेशन जो है वो एक चैलेंज पोस्ट करता है डिस्क्रिमिनेशन का, rather than temporary issue like those arising from economic reason. मतलब कि यहां पर जो है वो हम जो डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं वो डिस्क्रिमिनेशन टेम्पररी नहीं है, वो परमानेंट होता जा रहा है हमारे देश के अंदर। रिजर्वेशन एक एक्सेप्शन नहीं है रूल ऑफ इक्वालिटी के लिए, बट ये रिक्वायर्ड होता है प्रिंसिपल ऑफ सब्सटेंटिव इक्वालिटी। हमारे देश के अंदर हमारे फंडामेंटल राइट में बोला गया है कि राइट टू इक्वालिटी होना चाहिए, बट इक्वालिटी कैसा होना चाहिए, equality in a democratic manner वो हमें देखने को होना चाहिए। So it is open to democratically elected government कि वहां पर सब्सटेंटिव इक्वालिटी हो जिससे कि हम इंट्रोडक्शन कर पाए reservation on the ground other than caste as well, मतलब हम कास्ट के अलावा भी रिजर्वेशन दे पाए। ये हमारे यहाँ पर संविधान में हम कहीं ना कहीं डीपीएसपी में इसको देखते हैं। दूसरी चीज यहाँ पर आती है कि क्या हमें कास्ट बेस्ड रिकंसिडरेशन करना चाहिए रिजर्वेशन को। तो 1992 में सुप्रीम कोर्ट ने इंदिरा सवानी वर्डिक्ट लेकर आए थे, जिसमें जस्टिफाई किया था पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन पॉलिसी, जिसको हम बोलते हैं caste based in existence in India since independence. मगर 30 साल के बाद आज भी जो मंडल कमीशन था जिसने ओबीसी को रिजर्वेशन देने की बात करी थी, उसमें कास्ट को हम ब्लेम नहीं कर सकते हैं for the kind of socio economic inequities जो कि एग्जिस्ट कर रही है हमारे देश के अंदर। तीसरा पॉइंट है कि इनएडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन बिना किसी प्रूफ के देना क्या वो सही है? देखिए, एस सी, एस टी, ओबीसी को अगर हम रिजर्वेशन दे रहे हैं तो चलो मानते हैं कि वो बिल्कुल प्रूफ के साथ होता है, डेटा बेस्ड होता है, मगर ईडब्ल्यूएस का जो कोटा है वो कहीं पर भी आर्टिकल 16 क्लॉज 4 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं लेकर आए, जिसमें यह है कि प्रूफ ऑफ इनएडिक्वेसी अगर होगा तो उसमें गवर्नमेंट सर्विसेज से वो पर्टिकुलर कोटा हट जाएगा। मतलब क्या होता है कि आर्टिकल 16(4 क्लॉज जो है उसके अंदर एससी, एसटी, ओबीसी को उनके इफेक्टिवनेस के तरीके से यहाँ पर रिजर्वेशन दिया जाएगा। अगर वो इनइफेक्टिव पाया गया तो वो रिजर्वेशन हट जाता है। बट ईडब्ल्यूएस के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। ऑल्सो रिजर्वेशन जो है वो एक स्पेशल टूल अभी नहीं रह गया है एड्रेस करने के लिए डिस्क्रिमिनेशन। इसको हम यूज करते हैं एड्रेस करने के लिए बैकवर्डनेस एंड डिसएडवांटेजेस, मतलब कि जो बैकवर्ड हैं, डिसएडवांटेजेस हैं, अभी उनके लिए जो है रिजर्वेशन देना लगे हैं और एक पॉलिटिकल टूल बन चुका है। अब ये जो ईडब्ल्यूएस का रिजर्वेशन है वो किस तरीके से equality code of the constitution को अफेक्ट करता है। सो, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन ऑथोराइज करता है स्टेट के लिए पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन करने को, मगर ये जो है वो हमें ऑथोराइज नहीं करता है इक्वालिटी कोड के लिए। सो, ये कॉन्सिक्वेंशियल मूवमेंट है इंडियन सोशल जस्टिस डिस्कोर्स में, क्योंकि ये चेंज करता है नेचर ऑफ रिजर्वेशन हमारे देश के अंदर। अब इसका क्या वे फॉरवर्ड है, क्या इसका हमने जो विश्लेषण किया है उसका आगे का तरीका क्या होना चाहिए हमारे हिसाब से, तो सबसे पहले एक कॉम्प्रहेंसिव डिबेट होना चाहिए रिजर्वेशन पॉलिसी में, और सभी स्टेक होल्डर्स को वहां पर बुला के सोचना समझना पड़ेगा कि भाई कब तक हम रिजर्वेशन को देते रहेंगे। दूसरा, कुछ ऐसे रिफॉर्म्स जैसे कि सब क्लासिफिकेशन ऑफ बेनिफिशियरीज, वो भी जरूरी है, जिससे कि हम एनहेंस कर पाए इक्वल एक्सेस टू कोटा सभी जनरेशन के लोगों को मिलता रहे। एग्जाम्पल के तौर पर UPSC का टॉपर एससी एसटी कोटे से आता है और फिर उसी के माँ-बाप जो हैं वो भी UPSC में रहे होंगे, तो ऑलरेडी जो है वो फाइनेंशियली काफी इंडिपेंडेंट हो गए हैं और उनके साथ अभी कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन देखने को नहीं मिलता। सेम वे उनका जो बहन है, मतलब एक तो टॉपर बन गए, दूसरी उनकी जो बहन है वो भी फिर UPSC में सिलेक्ट हो जाती है, बट उनका भी जो चयन होता है वो एससी एसटी कोटे से होता है। तो सब क्लासिफिकेशन ऑफ बेनिफिशियरीज बहुत जरूरी है। जैसे ओबीसी के अंदर बहुत जरूरी हो गया था, आपने देखा होगा क्रीमी लेयर है, वैसे ही एससी एसटी में भी जरूरी अभी हो चुका है। सो अगर कोई क्लास है जो डिटरमाइन करता है बेनिफिशियरीज को, तो क्यों नहीं हमें धर्म के बेसिस पर भी बेनिफिशियरीज को अलग कर देना चाहिए। तो कोई भी अगर हमें सब्सटेंशियल एविडेंस मिलता है रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन का जैसे कि मुस्लिम्स, बौद्ध, जैन एक्सेट्रा, तो वहां पर इमीडिएट रेस्पॉन्स करना हमें आवश्यक है। सो, ये हमारा एक टॉपिक है जिसका हमने विश्लेषण किया। नीचे आपके लिए मेंस का एक टॉपिक मिल रहा है जिसमें है एक आपके लिए क्वेश्चन, वो है कि EWS judgment fails to uphold the constitutional values meant to end the discrimination against SC, ST and OBC, critically examine. मतलब ये क्वेश्चन है जिसमें बोला गया है कि भाई ईडब्ल्यूएस का जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है उसने डिस्क्रिमिनेशन को खत्म ना करके बढ़ा दिया है। किस हद तक ये जो आंसर है ये आपको पॉजिटिव वे में लिखना है या क्रिटिकली एग्जामाइन करना है, तो क्रिटिकली मतलब आपको नेगेटिव पॉइंट्स यहाँ पर लिखने हैं। So you can answer this, we can say Tarkeshwar Jain PSIR Telegram channel पर, वहां पर आप पोस्ट कर सकते हैं। शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for listening this. Good bye everyone.